सब्सक्राइब करें super tailor चैनल को और प्रेस करें इस बेल आइकॉन को ताकि आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुंच सके।
हेलो दोस्तों, super tailor चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं मेंस फिटिंग शर्ट की cutting किस तरह से की जाती है। तो चलिए दोस्तों, शर्ट का measurement देखकर हम समझ लेते हैं। लेंथ का measurement है अट्ठाईस इंच, शोल्डर साढ़े अठारह इंच, स्लीव चौबीस इंच, चेस्ट छत्तीस इंच, टमी पैंतीस इंच और कॉलर साढ़े पंद्रह इंच। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर हमने इस measurement की शर्ट की cutting करने के लिए सवा दो मीटर कपड़ा लिया है, जिसकी मदद से हम आज की वीडियो में बहुत ही आसान तरीके से आपको शर्ट की cutting करना बताएंगे। तो आप हमारे वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करें ताकि आपको cutting समझने में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना आए। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम यहाँ पर कपड़े को उल्टा करेंगे और डबल करते हुए इसे जमा लेंगे, क्योंकि सबसे पहले यहाँ पर हम फ्रंट की cutting करते हैं, तो इसीलिए हम यहाँ पर दोस्तों दोनों फ्रंट की cutting साथ में करने वाले हैं। तो हमने कपड़े को डबल करते हुए जमा लिया। तो दोस्तों, आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखें और केयरफुली वॉच करें ताकि आपको cutting समझने में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना आए। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर हम समझ लेते हैं कि फ्रंट की मार्किंग किस तरह से की जाएगी। दोस्तों, अगर कपड़े में किसी प्रकार के सल हो तो आप सबसे पहले प्रेस कर कर उन सलों को हटाएं, उसके बाद ही मार्किंग की शुरुआत करें। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर सीधे स्केल की मदद से एक मार्किंग नीचे करने वाले हैं, जिससे जो भी आपको रेशेदार कपड़ा दिख रहा है वो cutting होने के बाद वहाँ से हट जाएगा। तो चलिए दोस्तों, किस तरह से मार्किंग करेंगे हम समझ लेते हैं। सबसे पहले आप नीचे सीधे स्केल की मदद से एक मार्किंग कर दें इस तरह से। इस मार्किंग को करने के बाद दोस्तों नॉर्मली हम यहाँ पर प्लेट के लिए मार्किंग करेंगे। तो प्लेट के लिए ढाई इंच कपड़ा लिया जाता है, तो यहाँ पर आप इंच टेप की मदद से मेज़र कर ले ढाई इंच। अब दोस्तों ढाई इंच हम कपड़ा क्यों लेते हैं, तो सबसे पहले हम यह समझ लेते हैं। तो आधा इंच तो हम कोर की cutting करते हुए कपड़े को हटा देंगे और दो इंच कपड़े की मदद से हम आसानी से यहाँ पर बटन प्लेट और कांच प्लेट को तैयार कर लेंगे। I think आपको समझ में आया होगा कि हम क्यों ढाई इंच लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने इस तरह से ढाई इंच पर दो से तीन मार्किंग करी और फिर इसे सीधे स्केल की मदद से मिला लिया। ऐसा करने से दोस्तों आपको प्लेट की मार्किंग बिल्कुल सीधी होती है। अब चलिए यहाँ पर हम लंबाई के लिए मार्किंग करेंगे। तो लंबाई का measurement दोस्तों आपने नोट किया होगा अट्ठाईस इंच था। एक इंच हम नॉर्मली मार्जिन के लिए लेते हैं क्योंकि ऊपर और नीचे दोनों तरफ हमारा आधा आधा इंच सिलाई में जाता है, तो हम एक इंच बढ़ाकर उनतीस इंच पे लंबाई के लिए मार्किंग कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने उनतीस इंच मेजर कर लिया और लंबाई के लिए मार्किंग कर दी। चेस्ट का measurement दोस्तों छत्तीस इंच था, जिसका वन फोर्थ आएगा नौ इंच। अब दोस्तों नॉर्मल शर्ट होता तो यहाँ पर हम नौ इंच पे ही आर्म होल के लिए मार्किंग करते, बट ये फिटिंग शर्ट है तो इसलिए हम यहाँ पर आधा इंच कम कर लेंगे, जिससे हमारी जो आस्तीन की फिटिंग होगी वो बहुत ही बेहतर होगी। तो देखिए यहाँ पर इसके बाद यहाँ पर हम पेट के लिए मार्किंग कर लेते हैं साढ़े सोलह इंच पर। सेम इसी तरीके से दोस्तों हम मार्किंग सीधी करने के लिए कुछ दूरी पर भी ऐसी मार्किंग कर लेंगे। सबसे पहले हम उनतीस इंच पे लंबाई के लिए मार्किंग करेंगे, इसके बाद साढ़े आठ इंच पे हम आर्म होल के लिए मार्किंग करेंगे और साढ़े सोलह इंच पे हम यहाँ पर पेट के लिए मार्किंग करेंगे।
अब चलिए दोस्तों इन सभी मार्किंगों को हम सीधे स्केल की मदद से मिला लेते हैं। इसके बाद दोस्तों हम समझेंगे कि हम आगे की मार्किंग किस तरह से की जाती है। तो आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर वॉच करें, डेफिनेटली आपको shirt cutting समझ में आएगी और आप आसानी से shirt cutting कर पाएंगे। अब दोस्तों चेस्ट का जो measurement था 36 इंच था, जिसका 1/4 करने पर आ जाएगा 9 इंच। तो हम आर्म होल की मार्किंग पे 9 इंच पे इस तरह से मार्किंग कर लेंगे और 2 इंच हमारे जो नॉर्मल हम लूजिंग लेते हैं उसके लिए। तो इस तरह से जो हमारा दोस्तों फ्रंट जो रेडी होगा वो 11 इंच का कंप्लीट हो जाएगा। तो इसीलिए हम यहाँ पर 11 इंच पे बॉटम में भी मार्किंग कर लेंगे। ये देखिए हम इस तरह से 11 इंच पे बॉटम में मार्किंग कर लिए। अब इन दोनों मार्किंगों को हम मिला लेंगे सीधे स्केल की मदद से। तो चलिए हम सीधा स्केल ले लेते हैं और इन दोनों मार्किंगों को हम मिला लेते हैं। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर पेट के लिए मार्किंग करेंगे। तो पेट का measurement दोस्तों आपने देखा होगा 35 इंच था, जिसका 1/4 करने पर आ जाएगा पौने नौ इंच। तो देखिए पौने नौ इंच और 2 इंच लूजिंग के, तो इस तरह से यहाँ पर हम पौने ग्यारह इंच पे पेट के लिए मार्किंग कर लेंगे। अब दोस्तों हमने यहाँ पर पेट के लिए मार्किंग कर ली है, तो अब हम यहाँ पर शर्ट में फिटिंग शेप दे देंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से आप राउंड स्केल रखिए ताकि जो आपकी पेट वाली मार्किंग है उसको मिलाते हुए आपका फिटिंग शेप होना चाहिए। और ऊपर से आप स्केल को जो बॉटम वाली मार्किंग से 2 इंच ऊपर स्केल को रखें। क्यों रखते हैं ये आपको हम जब ओपन शर्ट के लिए राउंड शेप देंगे नीचे तो आपको समझ में आएगा। तो देखिए हमने 2 इंच जो स्केल को ऊपर रखा है, अब हम आपको बता देते हैं कि हमने 2 इंच ऊपर क्यों रखा था। तो दोस्तों ओपन शर्ट है ये और हमें राउंड लेना है 2 इंच का। तो सबसे पहले यहाँ पर इंच में टेप की मदद से हम 2 इंच मेज़र कर लेंगे और यहाँ पर नीचे से बॉटम में 2 इंच का राउंड ले लेंगे। इसके बाद दोस्तों कॉलर का measurement 15.5 इंच था। तो 15.5 इंच कॉलर का measurement होने के कारण यहाँ पर हम गले के लिए पौने तीन इंच पे मार्किंग करेंगे। दोस्तों हमने काफ़ी सारे पहले वीडियो में आपको बताया कि हम किस तरह से यहाँ पर पौने तीन इंच, ढाई इंच या फिर 3 इंच गले के लिए लेते हैं। इसके लिए दोस्तों इसके बाद शोल्डर का जो measurement था 18.5 इंच था, जिसका हाफ करने पर आ जाएगा पौने नौ इंच और पाव इंच सिलाई का। तो इस तरह से हमने साढ़े नौ इंच शोल्डर के लिए मार्किंग कर लिए और 2 इंच यहाँ पर हमने शोल्डर को डाउन कर लिया। तो चलिए दोस्तों इतनी मार्किंग करने के बाद हम सीधा स्केल लेंगे और इन सभी मार्किंगों को हम मिला लेंगे। ये देखिए इसके बाद हम यहाँ पर शोल्डर की मार्किंग को मिला रहे और फिर इसके बाद हम गले की मार्किंग को मिलाएंगे। अब हम किस तरह से cutting आसानी से कर पाए इसलिए हम यहाँ पर पहले ही हर तरह से शेप दे देते हैं। तो ये देखिए हम गले को गोलाई में cutting करते हैं तो यहाँ पर हम गोलाई में मार्किंग कर लेंगे और आर्म होल में भी हमें शेप देना है। तो चलिए किस तरह से हम आर्म होल में शेप देते हैं आपको यह भी बता देते हैं। तो दोस्तों जो हमने 2 इंच लूजिंग की मार्किंग की थी उससे आधा इंच आपको अंदर मार्किंग करना है, मीन्स यहाँ से आपको 2.5 इंच पे मार्किंग करना है क्योंकि आधा इंच का हमारा राउंड होता है आर्म होल में। तो इस तरह से आप यहाँ पर मार्किंग को मिला लें और इसी मार्किंग से होते हुए आप आर्म होल में शेप दे दें। तो दोस्तों इस तरह से जो हमारी फ्रंट की मार्किंग है वो कंप्लीट हो जाएगी। अब इसके बाद हम यहाँ पर इसी मार्किंग के अकॉर्डिंग बिल्कुल फ्रंट की cutting कर लेंगे। अब चलिए दोस्तों जिस तरह से हमने यहाँ पर फ्रंट की मार्किंग की है बिल्कुल मार्किंग के अकॉर्डिंग हम फ्रंट की cutting कर लेंगे।
दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो या आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी हम किसी न्यू वीडियो को अपलोड करें तो उसके नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने समझाया है अब तक कि हमने फ्रंट की मार्किंग किस तरह से करना है और उसकी cutting किस तरह से करना है। चलिए अब आगे हम समझ लेते हैं कि हम आस्तीन की मीन्स स्लीव की cutting किस तरह से करेंगे। चलिए दोस्तों, फ्रंट की cutting होने के बाद जो साइड वाला कपड़ा दिख रहा है, ये देखिए फ्रंट की cutting होने के बाद साइड वाले कपड़े से ही हम आस्तीन की cutting करने वाले हैं। तो आप आस्तीन की cutting करने के लिए कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर लें। अब दोस्तों, ऊपर से कपड़े को कितना फोल्ड किया जाता है ये आर्म होल की मार्किंग पर डिपेंड करता है। तो फ्रंट की मार्किंग करते वक्त हमने देखा है कि हमने जो आर्म होल की मार्किंग की है वो साढ़े आठ इंच पे की है। तो हमें ऊपर से कपड़े को साढ़े आठ इंच फोल्ड करते हुए जमाना है। तो यहाँ पर हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और फिर इंच टेप की मदद से हम साढ़े आठ इंच मेज़र करते हुए मार्किंग करेंगे। तो यहाँ मेज़र कर ले, यहाँ पर ये देखिए साढ़े आठ इंच आ गया है और एक्स्ट्रा जो हमारी कोर दिख रही है वो cutting होने के बाद दूर हो जाएगी। अब दोस्तों इसके बाद आप सीधे स्केल की मदद से एक मार्किंग कर ले, ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ पर आप साढ़े आठ इंच मेज़र कर ले और फिर तीन इंच डाउन करते हुए इसकी मार्किंग करें। ये देखिए तीन इंच आस्तीन को हमें डाउन करना होता है और एक मार्किंग कर देना है। इसके बाद दोस्तों आस्तीन की जो लंबाई का measurement था आपने नोट किया होगा चौबीस इंच था। और जब भी आप लंबाई के लिए मार्किंग करें तो दोस्तों एक बात का ज़रूर ध्यान रखें कि हमें ऊपर से सबसे पहले आधा इंच सिलाई के लिए छोड़ना है। तो हम ऊपर से आधा इंच सिलाई के लिए छोड़ते हुए लंबाई के लिए मार्किंग करेंगे। तो देखिए ये ऊपर से हम आधा इंच सिलाई के लिए छोड़ रहे हैं और चौबीस इंच लंबाई है और हम यहाँ पर तीन इंच चौड़े कप लगाने वाले हैं। तो हम यहाँ पर सवा दो इंच कम कर लेंगे। तो सवा दो इंच हम कम करेंगे तो आस्तीन की लंबाई का measurement हो जाएगा पौने बाईस इंच। दोस्तों अगर आप ढाई इंच के यहाँ पर कप लगाते तो आपको पौने दो इंच कम करना होता और कप लगने के बाद आपकी आस्तीन की जो लंबाई है बिल्कुल चौबीस इंच कंप्लीट हो जाएगी। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सीधे स्केल की मदद से मार्किंग कर ले और नीचे जो आपको आस्तीन में लूजिंग रखना है दोस्तों वो रखना है पौने छः इंच। अगर आप और ज़्यादा फिटिंग चाहते हैं तो आप साढ़े पाँच इंच भी यहाँ पर कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर साढ़े आठ इंच वाली ऊपर वाली मार्किंग और नीचे पौने छः इंच वाली मार्किंग को आप सीधे स्केल की मदद से मिला लें। और जो हमने तीन इंच डाउन में मार्किंग की है उसे आप शेप देते हुए इस तरह से मिला लें। तो इस तरह से जो हमारी आस्तीन की मार्किंग है कंप्लीट हो गई है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम इस तरह से मार्किंग के अकॉर्डिंग आस्तीन की cutting कर लेंगे। cutting होने के बाद हम समझने वाले हैं कि हम किस तरह से यहाँ पर बैक पल्ले के लिए और फ्रंट पल्ले के लिए आस्तीन में शेप देते हैं। तो दोस्तों ये मार्किंग वाले पल्ले को आप फ्रंट पार्ट कंसिडर करें और इसी तरीके से आप यहाँ पर cutting करें। तो हम आपको बताने वाले हैं कि हम मार्किंग वाले हिस्से में ही फ्रंट पार्ट के लिए शेप देंगे।
तो आप यहाँ पर आस्तीन पट्टी के लिए कट लगाने वाले हैं तो आप आस्तीन को इस तरह से फोल्ड करते हुए नाखून की मदद से इस तरह से मार्किंग कर ले। अब इसे आप ओपन कर ले और इस तरह से ये देखिए बैक पल्ले में जो मार्किंग वाला वो तो आपका आगे की तरफ आ गया और बैक पल्ले में आपको आस्तीन पट्टी के लिए कट लगाना है। तो नाखून वाली मार्किंग से करीब आपको आधा इंच अंदर स्केल की मदद से इस तरह से मार्किंग करना है और यहाँ पर करीब साढ़े पाँच इंच लंबाई का आप यहाँ पर एक कट लगा लें। यहाँ से हम आस्तीन पट्टी को बनाएंगे। तो दोस्तों ये आस्तीन पट्टी का कट बैक पोर्शन में लगाया जाता है, बैक पार्ट में लगाया जाता है। हम फ्रंट पार्ट में यहाँ पर शेप देने वाले हैं। तो दोस्तों शेप में किसी प्रकार की गलती ना हो तो यहाँ पर हम सबसे पहले मार्किंग कर लेंगे और मार्किंग सही तरीके से करने के बाद हम इसी मार्किंग के अकॉर्डिंग cutting कर लेंगे तो हमारी cutting भी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर हमने इस तरह से मार्किंग कर ली है और फिर हम यहाँ पर cutting कर रहे हैं। दोस्तों आप भी इसी तरह आस्तीन आस्तीन की cutting करें, डेफिनेटली आप आस्तीन की cutting बहुत ही आसान तरीके से कर पाएंगे। अब चलिए दोस्तों आस्तीन की cutting हो गई है हमारी। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं, हमने फ्रंट पार्ट में शेप दिया है। अब बैक पार्ट को भी हम यहाँ पर एडजस्ट कर किस तरह से करेंगे ये आपको बता देते हैं। तो आप यहाँ पर आस्तीन को फिर से फोल्ड कर ले जिस तरह से हमने cutting की थी। अब आप देख लें ऊपर वाले पोर्शन को किस तरह से हमें देखना है। तो आप हल्का सा इसे करीब पाव इंच से भी कम दबाते हुए इसकी cutting कर ले। ये देखिए, ऐसा करने से दोस्तों जब आप stitching करते हैं तो आपकी stitching बहुत ही अच्छी होती है। तो इस तरह से अब दोस्तों हमारी जो आस्तीन की cutting है बिल्कुल कंप्लीट हो गई है। चलिए इसके बाद हम बैक की cutting समझ लेते हैं। तो अब चलिए दोस्तों आस्तीन की cutting होने के बाद जो नीचे वाला कपड़ा है उसे आप इस तरह से ओपन कर ले, मीन्स खोल ले और इस तरह से फोल्ड करते हुए आप कपड़े को जमा लें। अब दोस्तों हम कपड़े को कितना फोल्ड करना तो हम आपको बता देते हैं। आपने फ्रंट की cutting करते वक्त ध्यान रखा होगा कि जो हमारी फ्रंट की चौड़ाई थी वो ग्यारह इंच थी, तो करीब आपको आधा इंच कम कर लेना है और साढ़े दस इंच कपड़े को फोल्ड कर लेना। अब दोस्तों यहाँ पर हमारे कपड़े में कोर है तो आप कपड़े कोर को हटाते हुए आप मेजर करें साढ़े दस इंच। तो देखिए हल्का सा ज़्यादा है तो आप कम कर ले और मिनिमम आपका यहाँ पर कम से कम साढ़े दस इंच आप कपड़े को फोल्ड करते हुए इस तरह से जमा लें। ऊपर से और नीचे से आप मेज़र कर लें ताकि जो आपने कपड़ा फोल्ड किया वो बिल्कुल बराबर है या ऊपर से कम ज़्यादा है। तो आप अच्छी तरीके से कपड़े को बिल्कुल साढ़े दस इंच ही आपको जमाना है ऊपर से नीचे तक। तो इस तरह से आप यहाँ पर इंच टेप की मदद से साढ़े दस इंच मेज़र कर लें और फिर नाखून की मदद से मार्किंग करते हुए कपड़े को आप जमा लें। ये देखिए इस तरह से। अब दोस्तों जो हम बैक की cutting करने वाले उसी में हम साथ में शोल्डर की cutting भी करने वाले। तो यहाँ पर हम सबसे पहले शोल्डर की मार्किंग किस तरह से करते हैं ये बता देते हैं। तो दोस्तों जब हमने फ्रंट में गले के लिए चौड़ाई रखी थी वो पौने तीन इंच रखी थी, तो यहाँ पर हम आधा इंच और बढ़ा लेंगे और तीन इंच यहाँ पर गले के लिए cutting करेंगे। ये देखिए गले के लिए हमने मार्किंग कर ली तीन इंच पे, और जो गले को हमें डाउन करना होता है बैक में वो सिर्फ डेढ़ इंच करना होता है। तो यहाँ पर हम डेढ़ इंच गले को डाउन कर लेंगे और आप तीन इंच नीचे एक और मार्किंग कर लें। अब दोस्तों जो हम तीन इंच पे मार्किंग करते हैं यहीं से आपको बैक के ऊपर फ्रंट को जमाना है। तो जो हमने फ्रंट cutting करके रखा है चलिए हम यहाँ पर बैक के कपड़े पर इसे जमा लेते हैं।
तो किस तरह से जमाना है आपको, तो तीन इंच वाली मार्किंग से आपको फ्रंट को जमाना है और करीब पौन इंच फ्रंट को बैक के कपड़े से बाहर निकलते हुए आपको जमाना। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने बैक को फ्रंट से पौन इंच कम काटना है। अब दोस्तों ऐसा क्यों करते हैं, तो आप बटन लगाने के बाद नोटिस करेंगे कि जो हमारी प्लेट है वो एक दूसरे के ऊपर पौन इंच आ जाती है। तो आपकी फ्रंट की चौड़ाई तो पौन इंच कम हो गई है, इसीलिए हमें बैक की चौड़ाई को भी पौन इंच कम करना होता है, तभी तो आपकी shirt की जो फिटिंग है वो बिल्कुल परफेक्ट होगी। अब इसके बाद चलिए यहाँ पर हम आर्म होल में डेढ़ इंच अंदर एक मार्किंग कर लेंगे इस तरह से। और जो शोल्डर का measurement था दोस्तों साढ़े अठारह इंच था, हाफ करने पे सवा नौ इंच और पाव इंच सिलाई का, तो इस तरह से हम यहाँ पर साढ़े नौ इंच पर शोल्डर के लिए मार्किंग कर लेंगे। अब इन दोनों मार्किंगों को दोस्तों हम सीधे स्केल की मदद से मिलाते हुए आगे बढ़ा देंगे इस तरह से, और यहाँ पर आर्म होल में यहाँ पर बैक के लिए मार्किंग कर लेंगे। अब दोस्तों हमने ऊपर से आप नोटिस करते हैं कि बैक जो हमारी होती है वो पीछे से हल्की सी बड़ी हुई होती है, तो हम यहाँ पर cutting करते वक्त बैक को पाव इंच कम कर लेंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ऊपर से हमने फ्रंट को तीन इंच डाउन करते हुए रखा, तो यहाँ से भी आप तीन इंच ऊपर एक मार्किंग कर ले और इस तरह से इन मार्किंगों को आप मिला लें। अब दोस्तों काफ़ी सारे व्यूवर्स को पहले प्रॉब्लम आती थी कि सर शोल्डर और फ्रंट की जो चौड़ाई है वो कम ज़्यादा हो गई है, तो उसका भी हम सॉल्यूशन आपको बताने वाले हैं, तो आप हमारे वीडियो को कंटिन्यू वॉच करें। यहाँ पर देखिए हमने बैक के गले में शेप दे दिया है। अब यहाँ पर आप फ्रंट के शोल्डर यहाँ पर मेज़र कर ले शोल्डर की चौड़ाई कितनी आ रही है, तो यहाँ आ रही है सात इंच। तो आप यहाँ पर बैक में भी शोल्डर की चौड़ाई को मेज़र कर ले, ये देखिए सात इंच, और इस तरह से आप मेजर करते हुए यहाँ पर मार्किंग कर लें। तो दोस्तों जब भी आप stitching करेंगे तो बिल्कुल बराबर आएगी। तो चलिए दोस्तों इस तरह से जो हमारी बैक की मार्किंग है कंप्लीट हो गई है। तो हम इसी तरीके से यहाँ पर बैक की मार्किंग के अकॉर्डिंग cutting भी कर लेंगे। अब दोस्तों बैक की cutting होने के बाद हम आपको बताएंगे कि हम किस तरह से बैक का इस्तेमाल करते हुए शोल्डर की cutting करते हैं। बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों, जो आपको बहुत ही पसंद आने वाला है, तो आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर वॉच करिए। इसके अलावा दोस्तों जब भी आप हमें कमेंट करें किसी टॉपिक पर वीडियो बनाने के लिए, तो उससे पहले आप हम, आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर जरूर वीडियो को देख लें, क्योंकि आप उन्हीं वीडियो के लिए आप हमें कमेंट करते हैं जो हम ऑलरेडी पहले बना चुके हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर प्ले लिस्ट में वीडियो को देखें, देन उसके बाद कमेंट करें। तो चलिए दोस्तों बैक की cutting होने के बाद यहाँ पर हम शोल्डर की cutting कर लेते हैं। तो शोल्डर की जो आपने लंबाई का measurement देखा था दोस्तों साढ़े अठारह इंच था, हाफ करने पर आ जाएगा सवा नौ इंच और पाव इंच सिलाई का। तो इस तरह से यहाँ पर आप कपड़े को करीब साढ़े नौ इंच फोल्ड करते हुए जमा लें। और हमें दोस्तों शोल्डर की जो चौड़ाई रखना है वो छः इंच रखना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम मार्किंग कर कर कोर को हटा देते हैं।
तो कोर को हटाने के लिए हम यहाँ पर एक मार्किंग कर लेंगे सीधे स्केल की मदद से। और फिर यहाँ पर हमें छः इंच चौड़ाई का शोल्डर रखना है तो हम यहाँ पर छः इंच इंची टेप की मदद से मेजर करते हुए मार्किंग कर लेंगे। बस दोस्तों शोल्डर की cutting करने के लिए हमें इतनी ही मार्किंग करना है। अब जो हमने बैक में ऑलरेडी शोल्डर की cutting करी हुई है तो उसे आप इस कपड़े पर बैक को जमा लें और बिल्कुल बैक के अकॉर्डिंग आप cutting कर लें। तो इस तरह से जो आपकी शोल्डर की cutting भी कंप्लीट हो जाएगी। तो है ना दोस्तों, बहुत ही आसान और यूनिक तरीका शोल्डर cutting करने का। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने आपको बताया कि किस तरह से फिटिंग शर्ट की cutting की जाती है। अगर आपको cutting समझने में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम आई हो तो आप हमें कमेंट करके बताइए, डेफिनेटली हम आपकी प्रॉब्लम को दूर करेंगे। और दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो या आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस ज़रूर करें ताकि जब भी हम कोई न्यू वीडियो को अपलोड करें तो उसके नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और दोस्तों आपको अगर हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.